Hello students, welcome to Topic Touch. मेरा नाम है महेंद्र सिंह और इस वीडियो में आप पढ़ेंगे passive voice और passive voice में who वाले सेंटेंसेस। तो who वाले सेंटेंसेस को हम passive voice में कैसे बनाएंगे, सबसे पहले समझिए। Who जो होता है यह, यह एक प्रोनाउन है और इसका कर्ता कारक who होता है, कर्म कारक हुम और संबंध कारक हुज। कर्ता कारक who, कर्म कारक हुम और संबंध कारक होता है हुज। तो देखिए, passive voice बनाते समय हमें ये तो मालूम है कि हम सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना देते हैं। तो देखिए, जब who का ऑब्जेक्ट बनेगा तो who का ऑब्जेक्ट यानी कि कर्म कारक क्या होता है, हुम। और सब्जेक्ट को जब ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो उसे बाई से जोड़कर लिखते हैं, बाई हुम। हम लिखेंगे बाई हुम। और जो प्रश्नवाचक शब्द होता है उसे सेंटेंस के आगे ही लिखा जाता है, इसलिए आगे ही होगा who का बाई हुम। तो इधर आ जाएगा बाई हुम। अब इसके बाद क्या होगा, बाई हुम के बाद इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, सहायक क्रिया पहले लगेगी। इज का होता है इज बीइंग, तो बाई हुम इज, और ये जो हिम है ये सब्जेक्ट बनेगा, ये ऑब्जेक्ट है अभी, तो इसका हो जाएगा he. By whom is he, उसके बाद आएगा बीइंग, सब्जेक्ट के बाद बीइंग, और कॉलिंग इसकी थर्ड फॉर्म आएगी कॉल्ड। तो ये पूरा सेंटेंस क्या बनेगा, by whom is he being called, question mark. अगला सेंटेंस देखिए, who helped हर, तो who का इधर भी हो जाएगा बाय हुम। इसके बाद ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है तो पास्ट इंडेफिनिट कंटिन्यूस में जाएगा, सेकंड फॉर्म लगी है तो हो जाएगा इसका वॉज बल लगेगी, बाय हुम वॉज। अगर आपको ये सेंटेंस, अगर आपको टेंस चेंज करना नहीं आता है तो उसकी वीडियो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहां से जाकर टेंस चेंजिंग सीख सकते हैं active passive की। तो ये होगा who का बाय हुम, उसके बाद यहाँ पर आएगा वॉज, बाय हुम वॉज, और हर बनेगा सब्जेक्ट तो हो जाएगा she, by whom was she, और हेल्प्ड थर्ड फॉर्म भी हेल्प्ड ही होती है, अभी सेकंड फॉर्म लगी है तो पूरा बनेगा by whom was she helped. अगला सेंटेंस, इसी तरह से who did it, तो who का बाय हुम, यह किसने किया, ये डू की सेकेंड फॉर्म लगी है डिड, तो बाय हुम पे लगेगा वॉज, सेकेंड फॉर्म लगी होती है तो वॉज पर लगता है, बाय हुम वॉज इट बनेगा सब्जेक्ट इट, और उसके बाद डिड इसकी थर्ड फॉर्म डन, तो बनेगा by whom was it done. और अगला सेंटेंस है who teaches you english, तो who का हो जाएगा बाय हुम, और उसके बाद फर्स्ट फॉर्म लगी है ऐसे ही इस फॉर्म, तो लगता है इज एम आर, तो बाय हुम आर, उसके बाद ये यू बनेगा सब्जेक्ट, तो बाय हुम आर यू, उसके बाद टीच की थर्ड फॉर्म टॉट, उसके बाद english, by whom are you taught english. हम english को भी सब्जेक्ट बना सकते हैं, तो बनेगा by whom is english taught to you. Indirect object जब पीछे लिखते हैं तो टू से जोड़ के लिखते हैं, टू यू क्वेश्चन मार्क। और अगला लास्ट सेंटेंस है who broke the window, window किसने तोड़ी, तो इस सेंटेंस को आप passive voice में बनाइए और कमेंट बॉक्स में लिखिए। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।